नमस्कार वेलकम अभिनन्दन आस्ट्रो योगी की तरफ से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जाने बिजनस में आज कैसा रहेगा आपका दिन हेल्थ के लिहाज से कैसा रहेगा हाल किसे नौकरी और करियर को लेकर आज मिल सकती है खुश खबरी पार्टनर के साथ आज कैसा वीतेगा आपका दिन इस तरफ के हर सवाल के जवाब पाने के लिए इस वीडियो को आखरी तक जरूर देखिए अब जानते हैं 22 मई 2024 दिन बुद्धवार आज का पंचांग विक्रम समवत 2018 हिंदू पंचांग के नुसार मास विशाख है पक्ष कृष्ण पक्ष है और रितू ग्रितू है आज चतुर्दशी तिथी शाम 6 बचकर 45 मिनिट तक रहेगी इसके बाद पूर्णिमा तिथी लग जाएगी आज चंद्रुमा तुला राशी में राद 2 बचकर 56 मिनिट तक गोचर करेंगे इस समय सूर्य व्रिशिफ राशी में गोचर करेंगे आज सूर्य दे सुबह 5 बचकर 27 मिनिट पर होगा आज चंद्रो दे शाम 6 बचकर 11 मिनिट पर होगा आज अभिजीत मौरत कोई नहीं रहेगा आज राहुकाल दुपैर 12 बच कर 18 मिनट से शुरू होकर दुपैर 2 बच कर 1 मिनट तक रहेगा आज नर्सिंग जैन्ती है अब जानते हैं 22 मई 2014 का राशी फल पहली राशी मेश राशी प्रिय मेश राशी के जातक जैसा कि चंद्रुमा आज तुला में है आप आराम कर सकते हैं और आज की दुन्या में उन चीजों से प्रसन्न हो सकते हैं जो आपको उन लोगों से प्राप्त समर्थन के कारण है जो आप सबसे अधिक परवा करते हैं इस विशिष्ट दिन पर कोई करीबी दोस्त या परिवार के सदसे से उत्साह जनक जानकारी प्राप्त करने की उमीद कर सकते हैं इस संदेश को प्राप्त करने के लिए कोई तत पर आपको मिल सकता है आज आपको ध्यान और प्रशंसा के साथ दूसरों को भड़काने के बारे में परिशान नहीं होना चाहिए ऐसा करने से आप उतना ही अच्छा महसूस करेंगे जितना की आपको लोग महसूस कराते हैं बात करते हैं आपके लव लाइफ की अपने साथी के लिए यूग की उपहार के खोज आपके प्यार को और अधिक बढ़ाएगी अपनी यूगिता इवन समझदारी से अपने साथी को इस बात की अनुगूती कराने से नहीं चूपना चाहिए कि आप उसके प्रती इतने वफादार हैं कारे शेत्र में आपकी महनत वो इमानदारी की प्रशंसा होगी हाला कि अभी भी अपने करियर को आगे ले जाने के लिए आपको बहुत महनत करनी होगी इसके लिए आप कुछ नई तकनीक भी सीख सकते हैं आपकी रचनात्मक्ता वा अनुभव आपको अपने विवसाइक लक्षियों को प्राप्त करने में मदद करेंगे अपने अनुभव अपने साथियों के साथ बाटने से भी आपको लाब होगा आज शेयर बजार में तगड़ा उतार चड़ाव हो सकता है इसलिए अगर आप इसमें पैसा निवेश करने की सोच रहे हैं तो हर पल चौकन ना रहें आज इस बात पर नज़र रखें कि शेयर बजार में क्या कुछ चल रहा है इससे भविश्य में निवेश करने में आसानी होगी इस समय से सबक लें इसका फायदा भविश्य में मिलेगा किसी भी वाहन को चलाते वक्त आज साथधानी परतें आज आपको सड़क दुरखटना से बच के रहना चाहिए और यातायाद के नियमों को फॉलू करना चाहिए शुक्रिया अब जानते हैं कि व्रिश्यम राशी वालों के लिए क्यों खास है आज का दिल आज आप जीवन को लेकर बहुत आशावादी महसूस कर सकते हैं पूरी एनरजी से काम कर पाएंगे आप दिन भर आशावादी बने रहेंगे आपका सखरात्वक मूर आपकी आसपास की अन्य लोगों पर भी दिखाई देगा काम से ब्रेक ले सकते हैं जहां आप आराम कर सकते हैं आज आपको दावेदार होना होगा उताबला नहीं उताबला होने और दावेदार होने के बीच में अंतर समझें या अपने रिलेशिंशिप को खराब कर सकता है आज आपको अपने कारेस थल पर कोई अच्छी खबर मिल सकती है अगर अभी तक नहीं मिली है तो मिल चाहेगी विध्यारती पढ़ाई में मन लगा पाएंगे विदेश से कोई अच्छी खबर आ सकती है आप आज निवेश का कोई नया वितल तलाशेंगे हो सता है आप किसी ट्रेडिंग की सोचे या फिर ओनलाइन शेयर बजार में हाथ अजमाना चाहें नए प्रयोग करने के लिए आज का दिन बुरा नहीं है पर शेयर बजार के उतार चरहाब पर आपको हरपल नजर रखनी होगी जादा जोखिम ना उठाएं आज आपको खुद पर जादा ध्यान देने के अवशक्ता है आज आपकी दूर घटता से कोई न कोई प्रॉब्लम हो सकती है इसलिए हेलमेट का प्रयोग अवश्य करें आस्रोयोगी जयोदिशयों के अमसाल गुलावी आपका लगी कलर रहेगा दुपैर 15-40 मिल्ट से दुपैर 25-45 मिल्ट तक का समय आपके लिए लगी होता शुक्रिया बात करते हैं मिथुन राशी की प्रिया मिथुन राशी के जातर तुला राशी में चंद्रमा के गोचर के कारण किसी बात के कारण टेंशन हो सकती है जिन लोगों की आप परवा करते हैं उनके साथ समय बिता सकते हैं कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जाने और कुछ नया देखने के लिए आज का दिन अच्छा है आप अपने कुछ करीबी दोस्तों के साथ छोटी-छोटी यात्रा कर सकते हैं मौज मज कर सकते हैं और आज जितना हो सके अपने काम की चिंता से दूर रहें आज आज आपको छोटे-छोटे मुद्धों को लेकर अपने लग लाइफ में पार्टनर के साथ जबरों का सामना करना पड़ सकता है आप पार्टनर को दिये गए वादों को पूरा करने में अपने को अ यदि आज नहीं तो यह आने वाले समय में कभी भी हो सकता है आज मिलने वाले अफसर को हाथ से ना जाने दें अभी शेयर बजार से दूर ही रहें क्यूंकि यह समय शेयर बजार की खिलाडियों के रिए बड़ी दुविदा माला है इसलिए अंदाजा लगा कर ना चले बा अब देखते हैं क्या तेता है करक राशी के लिए आज कर राशी फल तो प्रीय करक राशी के चातर चंद्रुबादा तुला राशी में बोचर करने से आपका मन आपके कारे और विकल्पों पर चिंतन करने का होगा यह समय आपके बहुत व्यस्त दिनों की बाद आएगा इ इस समय आप शांती और संतुष्टी की तलाश में होगी इसके लिए आस्रोयोगी जियोतिशी सलहा देते हैं कि ध्यान और चिंतन के लिए कुछ समय निकाले या पर किसी ऐसे सम्हूं से चुड़ें जो आत्मिक विकास पर ध्यान केंदृत करता हो आज का दिर एक यादकार दिन साबित होगा जिसमें लव लाइज में आप कुछ नया कर पाएंगे मौका नागवाएं अपनी रोमांटिक यादकारों को समेटें आज के दिन रिलेशन्शिप को आप इप्रूव कर सकते हैं करेर के मामले में आज के दिन आपको आज इविका के शेत्र में कुछ सफल करता मिलने की उमीद है वर्तमान में पदोनती तो नहीं परतु किसी प्रकार की पहचान या प्रसिथी मिल सकती है इस सम्मान से प्रेड़ना लेकर आने वाले प्रदर्शन की रहा आसान करें आज आपको आर्थिक नुपसान की संकेत हैं इसने पैसे रुपे को लेकर थोड जरूरी है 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 कि मामले में आज आपको किसी भी आग से आग से संबंदित उपकरणों से साथ रहना चाहिए आज आपको ध्यान रखने की आवश्चकता है बाद में पच्टाने से अच्छा होगा कि पहले ही आप अपने आपको सुरक्षित रखें आज के लिए आपका भा अब देखते हैं क्या कहता है सिंग राशी के लिए आज का राशी फल प्रिय सिंग राशी के जातक आज ये संभावना है कि तुला राशी में चंद्रमा की उपस्तिती की वज़े से आप हर चीज में आगे लिंकल सकते हैं आपकी बुद्धि मता और सामान्य ज्यान आपको कि अच्छे परिणाम के लिए सभी कारे को विवस्तित तरीके से करते रहें आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा लव लाइफ के मामले में आपका प्यार और वफादारी से भर पूर व्यवहार आपकी रुमांटिक जिंदगी के काले बादलों की छटनी करतेगा अपने च अच्छे से बिताना चाहिए क्योंकि आपको अपनी करियर में पदोनती मिल सकती है अपने अधिकारियों को किसी प्रकार का नकरात्मक कारण ना दें आज कोई नया निवेश ना करें आपकी ग्राहतों किस्तिती आज से बदल रही है इसलिए जीवन में बहुत कुछ बदल अभी आर्थिक मामलों में साफधानी से कदम उठाने की जरूरत है आज आपको रोड पर चलते समय बहुत साफधानी बरतनी की आवशकता है तारे संकेत कर रहे हैं अगर आपका किसी यात्रा पर जाने का मन बन गया है तो उसे टाल दें अगर हो सके तो कोशिश करें कि आने से बहतर है कि पहले साफधानी बढ़ते शाम चार से पांच का समय भागिशानी रहेगा घूरा रंग आज आपका लगी कलर रहेगा शुक्रिया अब बात कर लेते हैं कन्या राशी की तो प्रिये कन्या राशी के जातक तुला राशी पर चंद्रमा के गोचर के कारण आज अपने निजी जीवन के कुछ हिस्सों को लेकर सकारात्मक महसूस करेंगे आश्रोयोगी की जियोतिशियों के अनुसार या आश्रावादी रूप आपके विवसाइक जीवन में भी फैलेगा जिसकी वच्छ से ये आपके आज इविका को बहतर करने के लिए अच्छा प्रभाव डालेगा ये सकारात्मकूर्जा आपके आसपास संक्रमक होगी वो चाहे आपका कारिस्खल हो या फिर आपके परिवार और दोस्तों के बीच हो आज के दिन का पूरा फाइदा उठाएं अपने आसपास के लोगों को खुश करने के लिए आप अपने अंदरूनी प्रेम और आश्रावाद को फैलाएं आज का दिन वादो का दिन होगा आपके रोमांटिक मूड में रहने का दिन है आपको चाहिए कि आप अपने साथी के साथ किसी ऐसी जगा मिलने का कारेकरम बनाएं जहां पर कोई विवधान ना हो और आप एक दूसरे को समझ सके आज के दिन आप पाएंगे कि पदोन्नती का समय सामने आने से आपका काम और अधिक अच्छा हो चला है आपको मालूम ना हो तब भी आपके अधिकारी आपके काम पर नजर रखे हुए हैं अपने काम का सही प्रभाव सभी पर डालने का प्रयत्म करें निवेश के मामले में बाजार से आपको जो सूचना मिल रही है उसे लेकर आप बड़े असमंजस में घिर जाएंगे असल में इस समय बाजार में काफी हलचल है इसलिए आप कोई भी जो खिम्भरा निरने ना ले आज के दिन आपको खयाल रखना होगा कि बिचली के यंत्रों को इस्तमाल करते समय कोई अन्होनी ना हो दुरघटना होने के चांसेज हैं इसलिए बच कर रहे हैं आज आपको एलेक्ट्रोनिक यंत्रों का इस्तमाल करने से बच कर रहना चाहिए आज सुबह सवा नौ से ग्यारा का समय आपके लिए शिब रहेगा सफेद रंग आपके लिए सकारात्मक्ता लाएगा शुक्रिया अब बात करते हैं तुला राशी की प्रिय तुला राशी के चातर तुला राशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आपको बेचैन हो सकते हैं आप हस्मुक स्वभाव के व्यक्ति हैं। चंद्रमा का कोचर आपको रचनात्मक बना सकता है। आपको कुई भी विचान लिखना चाहिए जो आपके दिमाग में आए। आपकी कल्पनाओं को स्वतंत्र रूप से आपको प्रवाहित करना चाहिए। लव लाइफ के मामले में आपको चाहिए कि आप अपके साथी के समक्ष अपने प्यार को इस प्रकार व्यक्त करें जिससे वो आज कुछ नया पनवख खास अनुभव कर सके। इस बात द्यान प्रफी के प्रोपसाहन तारीफ बातर इंसान की कारेशमता बढ़ जाती है। इससे आपको सकरात्मक्ता की अनुभूती होगी। इसलिए अपने प्यार को बढ़ावा देने के लिए अपनी साथी को प्रोपसाहिब करें। उसकी तारीफ करें। आपको सबसे जादा प्रबंदकी उप्तरदाइप को और सकरातमक्त विचान की जरूरत होगी। इसी के साथ अपनी सीमाओं को बढ़ाते हुए कल का मात प्रशस्त करें। विध्यार्थियों के लिए आज कदर हल्चल से भरा हुआ है। बहुत कड़ी महनत के बाद भी शायर आपको स्कॉलर्शिप ना मिले। अपनी सभी जरूरी खर्चों के लिए पैसे जुटाना असंभव आपके लिए हो जाएगा। लेकिन आप समर्थ हैं आप पैसे जुटा लेंगे आपको सफलता मिलें। कि हैं कि मामली में कोई भाली समान उठाते समय आपको चोट लग सकती हैं आज आपको सांथान रहने की जरीवर्थ हैं। ऐसा कोई भी कार ये ना करें जिससे आपके शरीर पर दबाव पड़े। आस्ट्रो योगी जोतेश योख अनसार दुपहर एक बच कर चालिस मिनट से तीन बचे तक का साएं। आपके लिए शुब रहेगा। गुलाबी रंगाज भाकिशाली रंग रहेगा। शुब रहेगा। बात करते हैं वृष्चिक राशी की। तो प्रीय वृष्चिक राशी के चालिए। चंद्रुमा की तुलाराशी में कोचर करने से जरूरी है कि आप जल्दबाजी में कोई निर्णे ना लें। हो सकता है कि इसकी वजह से आपको परिशानियों का सामना करना पड़े और हो सकता है कि आप स्वयम कलत निर्ने लेले व्रिशिक राशी आप जो करते हैं उसके बारे में सोचने के लिए थोड़ा समय निकाले इस समय आप खुद को अत्यदिक तनाव और दबाव में पा सकते ह आप कुछ दिनों के लिए इस सारे दबाव से दूर हो सकें आप अपकी नई और अच्छी सोच के कारण अपने साथी का दुआन अपने तरफ केंवरित करेंगे इस बदलाव के कारण आप दोनों ही खुशी महसूस करेंगे करेर के मामले में आज आपकी कड़ी मेहनच से किये जाने वाले कामों की सनहाना होगी और आपको उन्नती में लिखी इन सकारात्म का अफसरों का लाब उठाएं आपके विचार सभी को पसंद आएंगे और आप एक के बाद एक उन्नती की सीविया चड़ते जाएंगे अगर शेयर बजार में आपकी रुची है तो अभी सिर्फ बजार पर नजर रखें जाच परक के बाद ही पैसा लगाना ठीक रहेगा अगर कोई निवेश करें तो लंबी अवधी के लिए करें अगर कोई छोटी अवधी का निवेश करते हैं तो भविश्य में उसका उतना फाइदा शायद ना मिले जितना आप सोच रहे हैं हेल्थ के मामले में आज ध्यान रहें कुछ भी काम करते समय आप लापरवाही ना बरने खुद को चोट लग सकती है ऐसा समय चल रहा है जिसमें कोई दुखटना होने की संभावना है आज के दिन आपका शुब समय शाम सावाचार से छे का रहेगा आज के दिन आपका शुब रंग सफेद रहेगा शुब लिया अगली राशी है धनू राशी तो प्रिय धनू राशी के जातक चन्रमा के तुला राशी में होने की वज़े से सामान्य तौर पर आज एक अच्छा दिन है एस्ट्रयोगी जियोतिशी ऐसे भविश्यवानी कर रहे हैं आज आप एक व्यवसाई की यात्रा पर जा सकते हैं इसी के साथ आपके व्यवसाई की वज़ह से बैठक लंबी चलेगी जिसकी वज़ह से आप व्यस्त रहेंगे लब लाइफ के मामले में आज आपको अपने आप में जहांकने का अवसर मिलेगा अपने संपूर्ण विकास के लिए कुछ अच्छे निरने लेने होंगे इसलिए अपने साथी को अपनी भावनाओं से अवगत कराएं यह निश्यत कर लें कि आपका साथी भी वैसा ही महसूस करता है आज के दिन आपको लंबे समय के लंबित कारें को पूरा करना चाहिए हो सकता है कि आप इसकी अपेक्षा लंबे समय से कर रहे हों लेकिन देर आए दुरूस्त आए इस 39 से आपको एक लंबे अर्से के बाद समाधान मिलेगा विध्यार्थियों को आज किसी कर्स का या स्कॉलर्शिप का आवेदन देने के लिए अच्छा दिन है आज बात करते हैं अब कि आपका हेल्थ कैसा रहेगा आपकी हेल्थ से रिलेटेड आज आपको खयाल रखना चाहिए जंक फूड को आज अवोइड करें और आपको किसी भी गरम बातावरन में नहीं जाना चाहिए गर्मी वाली जगाओं पर नहीं जाना चाहिए इससे आपकी तबियत बिगड सकती है आज के दिन आपका शुब समय शाम पांच से साड़े छे का रहेगा आज आपका शुब रंग वाइन रेड कलर रहेगा थांक यू अब बारी है मकर राशी की तो प्रिया मकर राशी के जातक तुला राशी में चंद्रुमा आज आपको गती शीलिता और उर्जा से भर देगा महत्वपूर्ण मुद्दों से निपटने के लिए ये दिन शक्तिशाली दिन हो सकता है चाहे वो पर्सनल हो या प्रोफेशनल ये पेशेवर रूप से सबसे रचनात्मक दिन हो सकता है और जब व्यक्तिकत संबंदों की भी बात आती है तो ये एहम भूमे का निभा सकता है आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा रहने वाला है लव लाइफ के मामले में नया रूमांस आपके जिन्दगी को रंगों से सराबोर करके आपको खुश मिजाज बना देगा उमीद है कि आप अपने साथी के साथ कहीं बाहर जाकर बहुत अच्छा समय बिताएंगे जिससे आप ना केवल उमंगो वप्यार से भर जाएंगे साथ ही आपको एक दूसरे को समझने का मौका भी मिलेगा करियर के मामले में आप ऐसे व्यक्तित्व हैं जिनकी बातों को इन दिनों प्रबंधन द्वारा सोचा जा रहा है यह वो समय है जब आपको अपने मन की बातों को प्रबंधन के सामने रख देना चाहिए इसके सकारात्मक परिणाम मिलने की प्रबल समभाव ना है ध्यान रहे जो भी कहे वो आपके और आपकी संस्था के हित में हो विध्यार्थियों के लिए खर्चीले दिन आने वाले हैं आपकी फीज तो नहीं बढ़ेगी लेकिन आपने कुछ कोचिंग क्लासेज लगा रखे हैं जो महंगे हो सकते हैं आज के दिन आपको थोड़े सामधानी बढ़ते नी चाहिए सड़क दुर घटना हो सकती है सड़क यातायात के नियमों को फॉलो करना चाहिए हो सके तो आज वाहन चलाना अवॉइट करें शाम पांच बजे से पहले अपने सभी शुब कारेक्रमों को और महत्वकून मीटिंग्स को खतम कर लीजिए शुबरंग आज आपके लिए हरा रहेगा धन्यवाद बात करते हैं कुम राशी की तो प्रिय कुम राशी के जातर चंद्रमा के तुला राशी में प्रवेश करते ही आप घर पर बहुत संतोज जनक दिन बिताएंगे कितने दिन बीट चुके हैं जब आपको ये महसूस करने का मौका नहीं मिला कि आपका पारिवारिक जीवन कितना महत्वकूर्ण है सिर्फ आपके लिए अस्ट्रयोगी चिवतिशीता सुचाब है कि आप अपने घर के माहौल में आराम महसूस करेंगे और अच्छा समय बिताने के लिए बहार जाने की ज़रूरत महसूस नहीं होगी आप ना केवल उन सभी समय की भरपाई करेंगे जिनकी आप एक उपेक्षा की है बल्कि उनके लिए उपहार भी लेकर आएंगे आपको इस समय में कोई भी कठिनकारे बिना किसी कठिनाई के पूरा करने के लिए सफलता मिलेगी लव लाइफ के मामले में साथी के साथ बिताएं रुमैंटिक शणों की यादों में आज व्यस्त रहेंगे ये यादे ना केवल आप रुमैंटिक जिन्दगी में आनन्द भरेंगी बलकि आज रिलेशन्शिप को अच्छा बनाने में सहायक होंगी कारे शेत्र की अगर बात की जाए तो सकारात्मक व अनापेक्षित परिवर्तन होंगे आएकर विभाग की तरफ से आप के लिए कोई मुश्किल आज खड़ी हो सकती है इसलिए ध्यान रहे कि आपने सारे टाकस टाइम पर चुकाएं है आप पहले कभी टाकस जैसे मामले में दोशी नहीं रहे हैं इसलिए इस समस्या से दूर ही रहें तो अच्छा रहेगा हेल्थ के मामले में आठापको अपने स्वास्त का जाइजा लेना होगा जैसे रोजाना दातों की सफाई आदी आप अगर अभी थोड़ा ध्यान देंगे तो भविश्य में इसका लाप अवश्य मिलेगा महत्वपूर्ण कारिव करने के लिए दुपहर एक बज़े से दो का समय बहुत ही शुब रहेगा और आपके लिए आज शुब रंग हरा रहेगा धनीवार और अब आती है बारी मीम राशी ही तो मेरे प्रीय मीम राशी के जाकर आज चंडरुमा का तुला राशी में गोचर आपके लिए काफी फाइदेमन साबित हो रहा है इसके वजह से आपको आज आत्मविश्वास की भावना महसूस होगी आज आपका उर्जा का स्तर भी उचा रहेगा अस्ट्रयोगी के मुताबिक आपको चंडरुमा के पूचर से घरेलू और व्यवसाई जीवन में अधिक्तम लाब उठाना चाहिए मैंनत करना बेहद अच्छी बात है लेकिन मनवरंजन के लिए कुछ समय निकालना भी आपके लिए काफी मख़वपूर्ण है इसलिए यह सुनिश्यद करने के लिए कि आप पूरे दिल में ठके नहीं आपको अपने लिए कुछ समय निकालना चाहिए अगर आप किसी को लेकर जुनूमी है तो आज आपका जुनूम सामने आ सकता है इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता कि आप उन्हें कितना भी छिपाएं लेकिन यह जो फीलिंग्स है बहुत शक्तिशाली होती है आज आज आप अभने प्रिये के साथ सबसे खुबसरत और अच आज आपको उन टैक्सों को चुटाने की चिंता सताएगी जिन्हें टाला नहीं जा सकता इसको लेकर बेवज़ा परिशान होनी की जरूरत नहीं है क्योंकि टैक्सों चुटाने ही बढ़ेंगे इसलिए अच्छा रहेगा कि आप सही टाइम पर अपने टैक्सों का भुकता कर दें और चैन की सास लें किसी भी लापरवाही के कारण आज कोई घटना हो सकती है इसलिए आज सापधानी बढ़ते अगर आप वहिकल चलाते हैं तो लापरवाही ना करें आपको वाहन से चोट लग सकती है सापधानी बढ़ते हैं सवा तीज से सवा चार का समय आपके अब आश्रोयोगी की सभी दर्शकों के लिए खास ओफर आप सभी आस्रोयोगी पर अपना पहला अस्रोलोजी कंसिल्टेशन ले सकते हैं बिलकुल मोग और वह पूरी प्राइवसी के साथ तो आज ही डाउनलोड करें अस्रोयोगी आप लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक करें अस्रोयोगी.com पर कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार